Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे हु वर the Mughals, इस टॉपिक को समझेंगे। पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था? पिछले वीडियो में मैंने आपको समझाया था कि चैप्टर का फ्रेमवर्क क्या है, हम चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं, ठीक है। अब देखो, पहला टॉपिक क्या हमारा, हु वर the Mughals. अब पूरा का पूरा Mughal Empire पढ़ना है, समझना है। Mughal Empire पढ़ना है, समझना है, उससे पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि Mughals कौन थे। अब Mughals कौन थे तो समझो जरा, ठीक है। The Mughals were descendants of two great lineages of rulers. दो लीनिएजेस, लीनिएजेस मतलब क्या, दो पीढ़ी। कैसे, जैसे मैं आपको समझाता हूं, एक फैमिली ट्री बनाते हैं हम, चलो ठीक है, फैमिली ट्री बनाते हैं। बच्चे जब हम छोटे थे तो हम क्या करते थे, हमारी स्कूल में अलग-अलग ऐसे प्रोजेक्ट देते थे ना, बोलते थे ट्री में फोटो चिपका के लाना, तो वही चीज है। अब क्या होता है कि जो आप देखोगे ट्रंक वाला पार्ट रहेगा पेड़ में, तो यहां आपके दादा दादी आएंगे, ठीक। तो अब दादा और दादी, तो दादा की अलग फैमिली बनेगी, मतलब ऐसे क्योंकि हमारी सोसाइटी पुरुष प्रधान है, मतलब हम पेट्रियार्कल सोसाइटी, तो हम क्या देते हैं कि नहीं नहीं दादाजी की फैमिली, इस तरह से तो हम मान के चलते चलो, ठीक, कि दादाजी एक अलग लीनिएज अपने साथ लेके चलेंगे, दादी, फिर दादा और दादी की जो एक फैमिली बनेगी तो वो आपकी पूरी फैमिली रहेगी, मतलब आपके पा-, आपके पिताश्री रहेंगे उसमें, आपके चाचा जी रहेंगे, ठीक है, उनके बच्चे, आप सब सभी लोग, तो वो आपका फैमिली ट्री बनेगा ऐसे, ठीक है। तो वैसे ही Mughals जो थे, तो the Mughals were descendant of two great lineages of rulers, ठीक है। तो Mughals क्या बोलते थे, हमारे दादा हमारे दादी, मतलब जो हमारे एंसेस्टर्स हैं वो दोनों ग्रेट लीनिएजेस के हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल क्या, जैसे कि एग्जाम्पल दे रहा हूं कि आपके, आ, आपके दादाजी जो हैं, तो आपके दादाजी क्या हैं कि एक ग्रेट लीनिएज उन्होंने क्या लेके आए कि आपके दादाजी आईएएस ऑफिसर थे और आपकी दादी जी आईपीएस ऑफिसर थी, तो ये ग्रेट लीनिएज हो गई, ठीक है। या फिर आपके दादा आईपीएस थे, आपकी दादी आईएएस थी, ठीक है, ये लीनिएज हो गई। तो आप क्या बोलोगे कि दोनों ही महान थे। तो उसी तरह से Mughals भी क्या क्लेम करते थे, the Mughals were descendant of two great lineages of rulers. बोलते थे कि हमारे जो पूर्वज रहे हैं, ठीक है, तो वो दोनों ही साइड से क्या थे, बहुत महान थे, उनकी जो पीढ़ी थी तो वो बहुत महान पीढ़ी से थे। कैसे, तो जैसे मदर साइड से वो क्या बोलते थे, मदर साइड से they used to claim that they were the descendant of Genghis Khan. अब ये चंगेज खान हमने पहले भी पढ़ा है, कहां पढ़ा है, दिल्ली सल्तनत में मैंने बताया था आपके, आपको चंगेज खान के बारे में, ठीक है, उसने हमला किया था। अब एक बार और बताता हूं, इल्तुतमिश के टाइम पीरियड में मंगोल, मतलब चंगेज खान ने हमला नहीं किया, लेकिन चंगेज खान मतलब जो मंगोल आर्मी थी, मंगोल आर्मी ने हमला किया था। अब मंगोल आर्मी के बारे में कुछ बातें बताता हूं मैं आपको, सुनो ध्यान से सुनो। ये जो Mughal Empire था ना, ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा एम्पायर था, ठीक है। किसी टाइम पर अगर देखा जाए कि किसका एम्पायर सबसे बड़ा रहा है दुनिया में, Mughal Empire, तो आप देखोगे चाइना, मतलब एशिया के ईस्टर्न पार्ट से लगा के वेस्टर्न पार्ट तक पूरा टर्की यूरोप तक फैला हुआ, इतना लंबा पूरा एम्पायर, ठीक है। मंगोलिया जो आज देश है ना, वहां से मतलब ये वॉरियर्स थे ये, और वॉरियर्स के साथ साथ में अगर प्रीफिक्स लगाऊं मैं रूथलेस वॉरियर, मतलब बहुत ऐसे लड़ाकू थे जो क्या थे, जिनको देख के लोगों को डर लगता था। ऐसा कहा जाता है, हिस्टोरियंस लिखते भी हैं और ये कि ये इंसान का मांस खा जाते थे, इंसान को खा जाते थे, ठीक है। ऐसा कहा जाता है कि इंसान का खून पीना पसंद था मंगोल्स को, मंगोल वॉरियर्स जो थे, ठीक। तो अब क्या हुआ, ये मंगोल रूलर जो था चंगेज खान, तो मुगल्स ये क्लेम करते थे कि उनकी मदर साइड से, ठीक है, उनकी मदर साइड से they were the descendant of they were the descendant of Genghis Khan, ठीक है। मतलब आ, उनकी जो माँ रही है तो चंगेज खान की फैमिली को बिलोंग करती थी, इस तरह से, मतलब चंगेज खान की वंशज थी। और एक और चीज बताता हूं मैं, ये जो इंसान है इस, इसके बहुत सारे डिसेंडेंट्स हैं, मतलब इसने बहुत सारी शादियां करी, बहुत सारे बच्चे करे। तो दिखती बात है कि एक आधा बच्चा जो रहा होगा तो वो, मतलब एक आधी बच्ची जो रही होगी वो तो मुगल्स की डायनेस्टी में क्या रही है, मुगल्स की डायनेस्टी में वो उनकी माँ रही है, ठीक, ये हो गया। अब क्या होता है, फादर साइड से ये क्या क्लेम करते हैं देखो, तो they were the successor of Timur, ठीक है। तैमूर सैफ अली खान वाला मत सोच लेना अब यहाँ पे। तैमूर मतलब क्या है, तैमूर यहाँ पे कौन सा है, यहाँ पे जो तैमूर है तो तैमूर रूलर था, कहाँ का, Timur was the ruler of Iraq, Iran and modern day Turkey. आज का जो टर्की है, ईरान, इराक है। देखो मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया कि आज कंट्रीज बन गई है, टर्की अलग कंट्री, ईरान अलग कंट्री है, इराक अलग कंट्री है, अफगानिस्तान अलग कंट्री है, लेकिन उस समय पे तो रूलर्स अपना अपना एम्पायर फैलाते थे। तो ये जो पार्ट था, ठीक है, ये जो पार्ट था मतलब कह सकते हैं हम कि वेस्टर्न पार्ट था, वेस्ट एशियन पार्ट जो था, तो वहां पे जो रूलर था वो था तैमूर, ठीक है। अब तैमूर फादर मतलब मुगल्स जो है, मुगल्स क्या क्लेम करते हैं कि उनके फादर कौन थे, तैमूर, ठीक है, और मदर कौन थी, चंगेज खान, उनकी मम्मी नहीं थी, ठीक है। चंगेज खान की जो लीनिएज है, चंगेज खान की जो पीढ़ी है, उसी में से एक महिला जो थी वो इनकी मां बनी थी, ठीक है। तो माता और पिता दोनों ही क्या हो गए यहाँ पे, दोनों ही ग्रेट लीनिएज से, जैसे मैंने आपको बताया कि आईपीएस और आईएएस, तो आप क्या बोल दोगे कि हाँ ये ग्रेट लीनिएज हो गई। लेकिन इस केस में क्या है कि पिताजी तो उनके, चलो मान लो वो उनके हिसाब से क्या बोलते थे वो कि पिताजी तो हमारे आईपीएस वाली कैटेगरी के थे, ठीक है, ग्रेट रूलर मानते थे, लेकिन हमारी माताजी जो थी तो वो डाकुओं वाली कैटेगरी में से थी, ठीक, लेकिन गाड़ी चल रही थी। अब क्या होता था, तो इसी कारण से however the Mughals did not like to be called Mughal और मंगोल। मंगोल शब्द से मंगोल रूलर, ठीक है, मंगोल शब्द से शब्द क्या निकल के आया, मंगोल शब्द से निकल के आया मुगल्स, ठीक है, मंगोल से ही मुगल निकल के आया। और जो बाद के मुगल्स थे, तैमूर के बाद में जैसे जो आते चले जाएंगे, तो वो लोग अपने आप को मुगल नहीं कहलवाना चाहते थे, उन्हें पसंद नहीं होता था कोई उन्हें मुगल बोले। क्यों? क्योंकि ये मुगल शब्द मंगोल से निकल के आया, and this was because Genghis Khan who was a Mongol ruler, Genghis Khan जो है, तो Genghis Khan memory was associated with the massacre of innumerable people, ठीक है, लाखों लोगों का इसने क्या किया है, नरसंहार किया है, बहुत सारे लोगों को मारा था चंगेज खान ने। तो और चंगेज खान से मंगोल रूल पूरा, मंगोल रूल से निकल के आया मुगल, ठीक है। तो इसी कारण उनको मंगोल, कोई ऐसा बोलता था कि भैया तुम, तुम्हारी डायनेस्टी कहां से निकल के आई थी, तुम मंगोलों के वंशज हो, ठीक है, चंगेज खान के वंशज हो, अगर कोई ऐसा बोलता था तो मुगल्स को मजा नहीं आता था। लेकिन, लेकिन जब उन्हें कोई बोलता था कि तैमूर, ठीक है, कि आप तैमूरी डायनेस्टी के हो, कि आपके पिताजी तैमूर थे, ठीक है, तो वो बड़ा खुश होते थे। मतलब ये यहीं पे कि यहां बोलेंगे कि आपकी माताजी तो क्या थी, डाकू थी एक, तो वो उनको पसंद नहीं आएगा। लेकिन यहाँ पर अगर जैसे बोल देंगे कि आपके पिताजी तो क्या थे कि बहुत बड़े इंस्पेक्टर थे, तो उन्हें पसंद आ जाएगा। तो इस तरह की कहानी थी, क्योंकि चंगेज खान की मेमोरी किसके साथ जुड़ी हुई थी, इनन्यूमरेबल मैसेकर, मतलब बहुत सारे लोगों की हत्या करी थी उसने, ठीक है, बहुत आ, क्या कह सकते हैं कि रूथलेस पर्सन की तरह उसे रिकॉग्नाइज किया जाता था। इस कारण से मुगल्स को मजा नहीं आता था कि उन्हें मदर साइड की लीनिएज से रिकॉग्नाइज किया जाए, ठीक है। The Mughals were proud of their Timurid ancestry. Timurid ancestry, चलो हाँ, मदर साइड की लीनिएज का तो समझ में आ गया कि वो मसैकर से जुड़ा हुआ था। मसैकर मतलब क्या होता है, नरसंहार, समझा देता हूं। नरसंहार मतलब बहुत सारे लोगों को मारना, तो इस कारण उन्हें पसंद नहीं आता था। लेकिन अगर फादर साइड की बात करें तो फादर साइड की लीनिएज को एंजॉय क्यों करते थे वो, क्योंकि तैमूर ने कुछ काम बड़े बड़े कर दिए थे। क्या? Because of their great ancestors has captured Delhi in 1398। अब ये चीज जरा कनेक्ट करो, देखो मैंने आपको बताया दिल्ली सल्तनत पे बार बार हमले होते थे, मंगोल आर्मी ने हमले किए थे इल्तुतमिश के टाइम पे, ठीक, लेकिन वो अंदर नहीं पाए। जैसे फिर क्या होता है, मंगोल आर्मी जो है, तो अब ये भी एक तरह से जब तैमूर जो है, तो तैमूर को भी मंगोल से तो रिलेट किया जाता था। तैमूर ने क्या किया था, तैमूर ने 1398 में हमला किया, ठीक है। तो नसीरुद्दीन मोहम्मद शाह तुगलक, नसीरुद्दीन मोहम्मद शाह तुगलक जो था उस समय पर रूलर तुगलक डायनेस्टी का, उसके ऊपर तैमूर ने हमला किया दिल्ली सल्तनत के ऊपर, ठीक है। नाइनटीन थर्टी, थर्टीन नाइनटी एट है। तुगलक डायनेस्टी के बारे में पिछले चैप्टर में मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो वहां पे जब हमला होता है दिल्ली सल्तनत में, तुगलक डायनेस्टी के ऊपर हमला होता है, कौन करता है, तो तैमूर हमला करता है, क्लियर। अब तैमूर हमला करने के बाद क्या करता है, अपने आप को स्टैब्लिश करता है। तो एक तरह से ऐसा रहता है जैसे जैसे क्या हुआ कि आपके ग्रैंडफादर थे, आपके ग्रैंडफादर ने कोई बहुत बड़ा काम किया है, ठीक, तो आप क्या करोगे, ग्रैंडफादर मतलब पोते परपोते सब क्या करते रहेंगे, अपने ग्रैंडफादर के बारे में बताएंगे दुनिया को। वही चीज यहां पे क्या कर रहे हैं, मुगल्स भी कर रहे हैं। मुगल्स जो थे तो they were proud of their Timurid ancestry. क्यों? क्योंकि तैमूर ने एक बार इंडिया में नाइनटीन मतलब दिल्ली पे अगर देखा जाए, इंडिया इन द सेंस की जो दिल्ली सल्तनत थी, तो दिल्ली सल्तनत में तुगलक डायनेस्टी में मोहम्मद तुगलक को क्या करी, फटकार लगाई थी, ठीक है। तो उस कारण से क्या, उस कारण से जो बाद में मुगल्स बनेंगे, जैसे बाबर क्या करने वाला है, बाबर मुगल डायनेस्टी को स्टैब्लिश करेगा, ठीक है। ये बाबर तैमूर क्या है रिलेशन में बताऊंगा, देखो ये सब एक ही लीनिएज के आने वाले हैं। Mughal Empire चालू कहां से होगा, बाबर से, ठीक। अब बाबर अपने पूर्वजों को कहां दिखा रहा है, बाबर अपने पूर्वजों को दिखा रहा है कि मेरे दादाजी के दादाजी, मतलब मैं रिलेशन अगर बताऊं आपको तो समझो, तीन बार ग्रे, ग्रेट, ठीक है, ग्रेट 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 ग्रैंडफादर, ये थे कौन, तैमूर, किसके, बाबर के। तो बाबर के दादाजी के दादाजी टाइप से जो थे वो कौन थे, वो थे तैमूर, ठीक। ये जो फोटो है ना, ये फोटो से आपको समझ में आएगा, देखो कितनी पीढ़ी है। ये बाबर अगर है ना, तो बाबर के पहले क्या है, बाबर के पहले दादा, दादाजी के दादा, दादाजी के पापा, ठीक है, मतलब दादा के दादा के पापा, ये था तैमूर और बाबर का रिलेशन, ठीक। आपको इतना याद नहीं रखना है, मैं तो सिंप्लीफाई करके दे रहा हूं, आपको याद नहीं रखना है।
जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल, ठीक, आगे बताऊंगा फोटो के बारे में भी। तो क्या होता है कि मुगल्स, कहानी पर अगर आते हैं हम, तो मुगल्स क्या है, they were proud of Timurid ancestry, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता था कि हमारे दादाजी के दादाजी के पापा ने क्या किया था, एक बार दिल्ली पे कब्जा किया था, तो हम उनके, मतलब हमें उनसे जाने लोग तो ज्यादा अच्छा रहेगा, ना कि चंगेज खान के नाम से जाने कि हाँ भैया इनकी जो दादी थी, ठीक है, तो वो क्या हुआ करती थी, वो चंगेज खान की फैमिली से बिलोंग करती थी, तो वो उन्हें अच्छा नहीं लगता था, ठीक है। अब वही चीज होती थी, तो इसीलिए क्या होता था, they used to celebrate their genealogy pictorially, ठीक है। जिनोलॉजी पिक्टोरिकली मतलब क्या है, जिनोलॉजी मतलब क्या है कि वो अपनी वंश जो था अपना, अपने वंश को पिक्टोरिकली क्या करते थे, सेलिब्रेट करते थे। कैसे पिक्टोरिकली? तो जैसे आप देखो उस समय पे कोई क्या होता है, कैमरा नहीं होता था कि आप कैमरा कैमरामैन होगा वो जाके फोटो क्लिक कर लेगा, बोल देगा कि हाँ भैया ये पूरी फैमिली आ गई, उनकी फैमिली फोटो। और ये फैमिली फोटो भी अगर देखोगे ना, ये ग्रुप फोटोग्राफ तरह से जो आपको दिख रहा है, ये क्या है पता है, ये फैमिली फोटो है। कितनी पीढ़ियां इसमें, नौ पीढ़ी है, नौ पीढ़ी की फैमिली फोटो है। जैसे आप बीच में देखोगे तो बीच में तैमूर है, ठीक। अब ये तैमूर के बेटे, उसके बेटे, उसके बेटे, उसके बेटे, यहां से बाबर है, तो मतलब बाबर के मैंने भी बताया, बाबर के दादाजी के दादाजी के पापा थे तैमूर, इस तरह से। फिर उसके बाद में आप देखोगे तो बाबर है, ठीक है, अकबर है, शाहजहां है, फिर आ, बाबर अकबर शाहजहां हो गए, हुमायूं, जहांगीर, आ, तो ये यहाँ पे हुमायूं है, ठीक है, हुमायूं के बाद में जहांगीर है, औरंगजेब है। तो ये सारे लोग जो हैं, ये सारे लोग एक ही फोटोग्राफ में है। तो ये कह सकते हैं आपके 300-400 साल उन्होंने एक फोटोग्राफ में क्लब कर दिए हैं। क्लियर? वो ये बस बताना चाहते थे, अपनी जिनोलॉजी को दिखाना चाहते थे, तो इस तरह से फोटोग्राफ्स वगैरह बनाई जाती थी। अब वो फोटोग्राफ का कॉम्बिनेशन देखोगे तो कुछ भी है, ठीक, ये जवान दिख रहे हैं और ये ये बुजुर्ग दिख रहा है इंसान, ठीक। तो इस तरह से क्या है, जवान और बुजुर्ग सब मिक्स कर दिया उसमें, लेकिन वो बताया उन्होंने बस क्या हमारी ये जिनोलॉजी है। क्लियर है? तो who were the Mughals, I hope आपको एक कंसेप्ट समझ में आ गया मुगल का कि मुगल्स कौन थे। तो मुगल्स कौन थे, क्लियर है ना वो चीज कि मुगल्स जो थे, तो मुगल्स दो ग्रेट लीनिएजेस क्लेम करते थे अपने, जिसमें मदर साइड से चंगेज खान, फादर मतलब Mongol Mongol rulers, father side से तैमूरिड रूलर्स। तो वो तैमूरिड एंसेस्ट्री में ज्यादा अच्छा लगता था उन्हें सुनना, या फिर कोई उन्हें तैमूरिड एंसेस्ट्री से जानता था वो ज्यादा पसंद था उन्हें। क्लियर है? तो ये सारा सब कुछ मैंने बताया who were the Mughals, ये मैंने आपको हिस्ट्री बता दी, ठीक। इस वीडियो लेक्चर में हमने हिस्ट्री देख ली, मुगल्स का बैकग्राउंड देख लिया कि अच्छा ये इनकी रूट्स कहां है, रूट्स कहां से निकल के आती है। अब जो एक्चुअली मुगल रूल स्टार्ट होगा तो वो मुगल रूल किससे स्टार्ट होता है, मुगल रूल स्टार्ट होता है बाबर के बाद से, ठीक। इन्होंने किसी ने अपना मुगल रूल स्टैब्लिश नहीं किया, तैमूर जो था तो अपने वो तैमूरिड एंसेस्ट्री को चलाना, मतलब तैमूरिड डायनेस्टी को चलाना चाह रहा था। लेकिन यहां पे बाबर के बाद से, बाबर इंडिया में आएगा, इंडिया में कहां से आएगा वो भी बताऊंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। तो बाबर क्या आएगा, बाबर इंडिया में आएगा और फिर यहां से स्टार्ट होगा मुगल रूल। तो वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि किस तरह से मुगल ने अपना मिलिट्री एक्सपेंशन किया, मुगल रूल स्टैब्लिश किया, वो सारी चीजें आपको नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में बताने वाला हूं। फाइन, आई होप यहां तक चीजें समझ में आई है, किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं है। डाउट है तो feel free to ask in comment section. और एक और इंपॉर्टेंट चीज सुनते हुए जाओ, Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक, ठीक है, क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी चीजें, जैसे आपने ये वीडियो देखा उसी तरह से जैसे आप एसएसटी पढ़ते हैं उसी तरह से साइंस, मैथ्स, इंग्लिश, हिंदी, सब पढ़ सकते हैं आप। मजेदार बात क्या है कि सारे video lectures free of cost available हैं। तो आपको क्या करना है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी बताना है Magnet Brains के बारे में। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में अगला टॉपिक पढ़ने वाले हैं। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.